अगर किसी चीज को शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात तुम्हें उससे मिलाने में लग जाती है। काफी जगह सुना होगा, काफी जगह यूज किया होगा। यही चीज यार सिर्फ प्यार में ही नहीं, हर चीज में एप्लीकेबल होती है आपके लाइफ के। और यार अगर हम बात करें इंजीनियरिंग की, तो जितने भी स्टूडेंट इंजीनियरिंग में जाते हैं मैक्सिमम का यही टारगेट होता है, एक बहुत अच्छी प्लेसमेंट उठानी है ताकि आगे जाकर यार वो कुछ बड़ा कर सके, कुछ फोड़ सके। नमस्ते, सत श्री अकाल सबको, this is Sahil Gohri और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं यार VIT और SRM, जो कि दो काफी बड़े कॉलेजेस हैं। बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है किसमें जाएं किसमें ना जाएं, किसके क्या प्रोज हैं किसके क्या कॉन्स हैं, सारी चीजें आज की इस वीडियो में आप लोगों को मिल जाने वाली है और सारे के सारे डाउट्स आप लोगों के क्लियर हो जाएंगे। तो यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन भी लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी यार बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस आपको लिए लाता रहता हूं। साथ के साथ बहुत सारे कॉलेज रिव्यूज कर रखे हैं, IITs, NITs, private colleges, COMEDK colleges, ये सारे कवर कर रखे हैं, सबके लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां पे जाकर चेकआउट कर सकते हो। साथ के साथ यार Telegram Channel भी ज्वाइन कर लेना, बहुत अच्छी कम्युनिटी बनी हुई है वहां पे, रेगुलरली आप लोग के डाउट्स भी क्लियर करता रहता हूं, तो उसको जाकर ज्वाइन कर लो। तो यार वीडियो को जल्दी से जल्दी स्टार्ट करते हैं। VIT versus SRM होने वाला है, काफी ज्यादा कंफ्यूजन रहती है, तो इस वीडियो में जो हम टॉपिक्स कवर करने वाले हैं, एक तरह से प्लेसमेंट हो गया जो सबसे ज्यादा मेन चीज रहती है, उसके बाद आपका इनटेक ऑफ स्टूडेंट्स हो गया, कट ऑफ क्या जाती है वो हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह थोड़ा बहुत, ये सारी चीजें भी डिस्कस करेंगे। तो यार पूरी वीडियो सबके सब एंड तक जरूर देखा ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। अब यार सबसे पहले टॉपिक पे अपने बढ़े तो यार प्लेसमेंट सबसे ज्यादा पहले हम कवर करेंगे, क्योंकि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट, आपको उसी से पता लगेंगे क्या आप सही कॉलेज में जा रहे हो, क्या आप सही जगह पैसे इन्वेस्ट कर रहे हो, ये सारी चीजें आपको यहीं से पता लगती हैं। तो यार सबसे पहली चीज हमारी होने वाली है यहाँ पे VIT versus SRM में एवरेज पैकेज। अगर हम एवरेज पैकेज VIT का देखें तो 6.5 LPA के आसपास रहता है, और वहीं पे अगर हम SRM का देखें तो 5 LPA के आसपास रहता है। यहाँ पे जो लैग हो जाता है वो होता है SRM। SRM पीछे रह जाता है क्योंकि यार इतनी ज्यादा कंपनीज आती हैं वहां पे भी VIT वगैरह की तरह, जितनी सारी कंपनीज VIT में आती है ऑलमोस्ट सारी कंपनीज SRM में भी आएंगी, लेकिन वहां से यार बच्चे कम जाते हैं और जो हाईएस्ट पैकेज लगते हैं वो भी थोड़े बहुत कम लगते हैं। हाईएस्ट पैकेज जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है उसकी बात करें तो 44 LPA आपका VIT में हाईएस्ट गया था 2020 में, और वहीं पे यार आपका SRM में हाईएस्ट गया 41.5। तो यहाँ पे भी SRM थोड़ा बहुत पीछे है बट इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं है। अब जो मेन फैक्टर आता है आपका मीडियन पैकेज, जो हमारा थर्ड पॉइंट होने वाला है, मीडियन पैकेज VIT का रहता है 5-5.5 LPA के आसपास। वहीं पे SRM की अगर हम बात करें मीडियन पैकेज रहता है 4.5 LPA के आसपास। अब यार यहाँ पे मीडियन पैकेज क्या होता है आपका, जितना maximum number of student package लेके जाते हैं एक पर्टिकुलर, वो आपका थोड़ा बहुत दिखाता है मीडियन पैकेज। अगर सिंपल सी भाषा में आप लोग को समझाऊं तो यार ये चीज आपका मीडियन पैकेज बताती है। अब यार SRM में क्या होता है, जो हाईएस्ट पैकेजेस लगते हैं वो ज्यादा बच्चों के नहीं लगते हैं, इसलिए उनका जो मीडियन पैकेज है वो उतना ज्यादा नहीं पहुंच पाता है। तो यहाँ पे भी यार सीधा सीधा अगर बताऊं तो SRM पीछे रह जाता है और इसी की वजह से यार VIT में आपका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट ज्यादा हाई जाता है। बट आगे आगे आप लोग को पता लग जाएगा, फीस का फैक्टर भी यहाँ पे बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, वो भी आगे डिस्कस करने वाले हैं, तो पूरी वीडियो जरूर सबके सब देखते रहना। नेक्स्ट चीज पे आ जाते हैं हम अपना स्टूडेंट इंटेक, क्योंकि यार वो हमारा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाता है जब हम प्लेसमेंट के लिए जाते हैं, कितना ज्यादा कंपटीशन मिलने वाला है उसके बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगर हम देखें सबसे पहले SRM में student intake is high, around 4500 students लेते हैं ये हर साल। अब यार ये नंबर थोड़ा बहुत ज्यादा भी हो सकता है, जितना मेरे को अप्रोक्सीमेट पता लगा वो मैंने फिगर लिखी है, क्योंकि एग्जैक्ट कहीं पे भी नहीं बता रखा है। वहीं पे अगर हम VIT की बात करें तो student intake is more than SRM, ये क्लियरली मैंने बता दिया है। अराउंड 7000 के आसपास स्टूडेंट रहते हैं हर साल इसमें। तो यार यहाँ पे आप लोगों को VIT में कंपटीशन ज्यादा मिलने वाला है, अपॉर्चुनिटीज भी ज्यादा मिलेंगी, बट वहीं पे आपके लिए कंपटीशन ज्यादा बढ़ जाता है, ग्रैब करना थोड़ा बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो ये चीज आपको जरूर कंसीडर करनी है। अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, यहाँ पे आ जाती है कट ऑफ। काफी बच्चे यार मेरे से पूछेंगे जरूर कट ऑफ क्या होने वाली है। हालांकि मैंने वीडियो डेडिकेटेडली दोनों पे बना रखी है, VIT और SRM पे, तो उनकी वीडियोस जाकर आप देख सकते हो अगर आपने नहीं देखी है। तो यार VIT cut off CSC के लिए चल जाती है आपकी 8000 के आसपास। ये यार मैं बता रहा हूं कैटेगरी 1-2 के, ठीक है, उससे ज्यादा मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता हूं। SRM की वहीं पे CSC की कट ऑफ चल जाती है अप्रोक्सीमेटली 10,000 रैंक के आसपास। तो यार हम कट ऑफ की बात कर रहे हैं, यहीं पे यार काफी ज्यादा स्टूडेंट्स मेरे को कॉन्टेक्ट करते हैं कट ऑफ के रिगार्डिंग, काउंसलिंग के रिगार्डिंग, कैसे प्रोसेस होने वाला है, क्या क्या चीजें करनी पड़ेंगी, क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो इस प्रोसेस को ईजी बनाने के लिए मैं आप लोगों को इंट्रोड्यूस करवाना चाहूंगा गेट कॉलेज एडमिशन के बारे में। इनको यार मैंने पहले वाली वीडियोस में भी इंट्रोड्यूस कर रखा है, काफी ज्यादा इजी प्रोसेस बना देंगे आपका काउंसलिंग का, पूरा गाइडेंस आप लोगों को दी जाएगी, चाहे यार वो VIT की काउंसलिंग हो, चाहे वो SRM की हो, चाहे वो JEE की हो, किसी भी चीज की काउंसलिंग हो, आप इनको कांटेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे यार मैंने इनके सारे कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह भी दे रखे हैं, साथ के साथ वेबसाइट का लिंक भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ईमेल आईडी भी मेंशन है, तो यार आप उनको कॉल करके डायरेक्टली अपने डाउट्स वगैरह भी पूछ सकते हो। अगर आपको कोई भी छोटा मोटा डाउट है तो यार बिंदास होकर कॉल कर सकते हो आप इनको, और ये आपकी हेल्प कर देंगे। वहीं पे अगर आपको काउंसलिंग में प्रॉब्लम आती है तो यार इनके साथ आप कनेक्ट करके अपना काउंसलिंग प्रोसेस भी इजी बना सकते हो। तो सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में आप लोग को मिल जाएंगे, जाके चेकआउट जरूर कर लेना। अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट पे, जो यार मैं काफी वीडियोस में बता चुका हूं ऑलरेडी, जो मैंने VIT और SRM की बनाई है, लेकिन यहाँ पे भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, तो इसके लिए यार बताना जरूरी बनता है यहाँ पे। तो यार सबसे पहले ये चीज बताता हूं VIT के बारे में। तो VIT में अगर आप लोग जा रहे हो तो यार सिर्फ आपको कौन कौन सी ब्रांचेस लेनी है, CSC, CSC की कोई स्पेशलाइजेशन हो, IT ले सकते हो, EC ले सकते हो, EC की कोई स्पेशलाइजेशन वगैरह हो, या फिर मैकेनिकल। उससे नीचे की जो ब्रांचेस हैं वो यार बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा, उनकी प्लेसमेंट वगैरह बिल्कुल नहीं जाती है। आपका 3-4 के आसपास एवरेज पैकेज जाता है, जो कि यार बिल्कुल भी फिजिबल नहीं है। मतलब 20-30 हजार रुपए अगर आपको मंथली मिल रहे हैं तो यार कोई भी फायदा नहीं होने वाला है। आप यार 15 से 16 लाख रुपए इजीली स्पेंड कर दोगे 4 साल में, और उसके बाद आपको रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना मिल रहा है एक साल के अंदर, सिर्फ और सिर्फ आप लोग को 3 से 4 लाख मिलने वाले हैं, जो कि बिल्कुल वेस्ट ऑफ मनी माना जाएगा मेरे हिसाब से। तो यार इसलिए मैं रिकमेंड नहीं करूंगा आप लोअर ब्रांचेस के लिए जाओ। सिमिलरली SRM में अगर मैं बात करूं, सिर्फ और सिर्फ यहां पे मैं रिकमेंड करूंगा CS, IT और EC। इसमें भी यार आपकी जो मैक है वो भी मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि इतनी अच्छी प्लेसमेंट नहीं जाती है। ऑलरेडी इसका जो एवरेज पैकेज है ओवरऑल वो भी इतना हाई नहीं है, लेकिन CSC वगैरह में थोड़ा बहुत सही चल जाता है, इसलिए मैं आपको ये वाली ब्रांचेस रिकमेंड कर रहा हूं। उससे नीचे की ब्रांचेस बिल्कुल भी नहीं लेने का है। तो ये तो थे आपके कुछ मेन पॉइंट्स। एक और मेन पॉइंट जो है वो फीस के रिगार्डिंग, वो थोड़ा आगे डिस्कस मैंने कर रखा है, लेकिन अब बात कर लेते हैं थोड़ा बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में। अब यार VIT की बात करूं, कैंपस एरिया आपका रहता है 372 एकर्स के आसपास, और SRM की बात करें तो वहां का कैंपस एरिया रहता है 250 एकर्स के आसपास। दोनों का कैंपस एरिया बहुत ज्यादा ह्यूज है, आपको फैसिलिटीज सारी मिल जाएंगी, चाहे वो एसी रूम्स हो, चाहे वो क्लासेस हो, चाहे वो यार आपके प्रोजेक्टर्स वगैरह हो, चाहे वो आपके कंप्यूटर लैब्स वगैरह हो, काफी अच्छी फैसिलिटीज आपको मिलने वाली है। स्पोर्ट्स के रिगार्डिंग हर एक चीज आप लोग को मिल जाएगी। इन दोनों के ऊपर यार मैं प्रॉपर रिव्यू जब बनाऊंगा उसमें डिटेल में ये सारी चीजें कवर कर दूंगा, लेकिन यहाँ पे जो आपका मेन चीजें थी वो मैंने आपको बता दी हैं। अब यार आगे बढ़े नेक्स्ट पॉइंट पे, तो यहाँ पे जो रूल्स रहते हैं उनके बारे में बात करूंगा। VIT में थोड़े बहुत स्ट्रिक्ट रूल्स हैं, आप लोगों को सिटी लाइफ इतनी अच्छी नहीं मिलती है वहीं पे यार, बट आप लोगों को एक अच्छा एक्सपोजर मिल जाएगा अमंग स्टूडेंट्स, लेकिन वो भी डिपेंड करता है आप कैसे स्टूडेंट्स के साथ दोस्ती वगैरह बनाते हो। तो यार ये चीज मैंने यहाँ पे लिख रखी है, you get a good exposure among students if you make a right choice. तो यार आप लोगों को उन्हीं लोगों को दोस्त बनाना है जिनका आप जैसा पैशन है, वो यार अच्छी प्लेसमेंट वगैरह के लिए तैयारी कर रहे हैं, बिल्कुल अच्छे तरीके से अपने गोल्स वगैरह सेट कर रहे हैं, स्किल्स डेवलप कर रहे हैं, ताकि यार उनको देखकर आपको भी मोटिवेशन मिले और यार आप लोग भी अपनी स्किल्स वगैरह अच्छे से डेवलप कर सको। इसके बाद SRM की बात करें तो यार SRM में इतने ज्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स नहीं है VIT के कंपैरेटिव, बट थोड़ी बहुत सिटी लाइफ भी बेटर है यहाँ पे। और यार यहाँ पे बात करूं तो आपको अच्छा एक्सपोजर मिल जाएगा स्टूडेंट्स के अमंग, ठीक है, वो चीज सेम रहने वाली है, लेकिन वही बात है आप लोगों को अच्छे लोगों के साथ दोस्ती बनानी है, अच्छी चॉइस चूज करनी है यार जिनका सेम पैशन है, सेम आपका यार प्लेसमेंट वगैरह फोड़ना चाहते हैं अच्छी खासी, उनके साथ दोस्ती बनाओगे तो यार काफी अच्छा एक्सपोजर आप लोग को मिलेगा। अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करूं, आपका मेन और लास्ट पॉइंट फीस। तो यार फीस यहाँ पे आप देख सकते हो, VIT में सबको पता होगा यार कि आपका कैटेगरी 1 2 3 4 5 ऐसे करके सिस्टम चलता है। तो यार मैं सिर्फ बोलूंगा कैटेगरी 1 2 और 3 में अगर आपका हो रहा है तो आप चल जाओ, वो थोड़ा बहुत फिजिबल है कि हाँ आप उतना पे करके एक ठीक ठाक सा रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट आप लोग को मिल जाएगा। लेकिन अगर 3 से बियॉन्ड जाता है और तब आप लोग जा रहे हो तो यार मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा। यहाँ पे यार जो आपकी फीस वेरी करती है वो 12 लाख से लेके 30 लाख तक जाती है, जो यार बिल्कुल भी वर्थ it नहीं है अगर आप 30 लाख पे कर रहे हो। वहीं पे SRM की बात करूं तो SRM की फीस जो वेरी करती है वो 15 लाख से 22 लाख के आसपास वेरी करती है। तो यार इसमें भी अगर मैं बोलूं तो आपको थोड़ी बहुत स्कॉलरशिप वगैरह मिल जाए तो काफी अच्छा रहने वाला है। तो इसलिए फेज 2 जो होने वाला है, काफी बच्चे ट्राई करो कि यार फेज 2 दो, उसके अंदर अच्छा स्कोर करो और वहां से आपको थोड़ी बहुत स्कॉलरशिप मिल जाए जहां से आपकी फीस वगैरह थोड़ी बहुत रिड्यूस हो सके। अब यार मैं आपको लास्ट में बताने वाला हूं मेरा ओपिनियन क्या है और यार मैं आपको कैसी प्रेफरेंस देना चाहूंगा कि आपको पहले कौन सा कॉलेज चूज करना है। तो आपको दिख गया होगा स्क्रीन पे, सबसे पहले नंबर पे VIT में प्रेफर करूंगा, लेकिन वही कंडीशन है यार, कैटेगरी 1, 2 या 3 में जाओ, अपनी राइट चॉइसेस ऑफ फ्रेंड्स बनाओ, मतलब एक अच्छा सर्कल बनाओ, तभी यार VIT भी सही रहेगा। उसके बाद सेकंड चॉइस SRM है, उसके अंदर भी सेम कंडीशन अप्लाई होती है, आप लोगों को थोड़ा बहुत ट्राई करना है यार, अच्छा स्कोर करो, स्कॉलरशिप मिल जाए तो बहुत बढ़िया चीज रहेगी। साथ के साथ राइट चॉइसेस ऑफ फ्रेंड्स बनाने, अच्छा आपका सर्कल होना चाहिए जिनका यार सेम पैशन है, सेम गोल है आप जैसा, तभी यार आप लोग प्रोग्रेस कर पाओगे, एक अच्छा एक्सपोजर गेन कर पाओगे। तो यार ये बातें मैंने सारी क्लियर कर दी हैं, I hope आप लोगों को पूरा अच्छे से डिफरेंस पता लग गया होगा। जो मेन मेन चीजें थी वो मैंने सारी बता दी हैं। इसके बाद यार आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो अगर आपको कोई भी डाउट है, या फिर अपने सजेशन भी लिख सकते हो, कोई और कंपैरिजन चाहते हो या फिर आपको कैसी वीडियोस चाहिए। VIT और SRM के कॉलेज रिव्यूज बहुत जल्दी आ जाएंगे, तो उनके अलावा आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो कैसी कैसी वीडियोस आप लोग को चाहिए। अगर आप लोगों ने यहां तक वीडियो देख ली है तो जरूर लाइक का बटन दबा देना। अगर यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ऐसी बहुत सारी अमेजिंग वीडियोस आने वाली है और 10,000 की फैमिली हमें पूरी करनी है, तो यार ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को फैला देना है। एटलीस्ट एक दोस्त को जरूर शेयर करना, नहीं तो यार ग्रुप्स वगैरह में शेयर कर दो, फैला दिए करो वीडियोस को। और यार अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, नहीं तो मेरे को इंस्टाग्राम पे जाकर फॉलो कर लो, वहां थोड़ा ज्यादा एक्टिव रहता हूं, तो वहां पे मेरे को डीएम कर दोगे, जल्दी आप लोग को रिप्लाई मिल जाएंगे। और हाँ यार मेरा Telegram Channel ज्वाइन करना मत भूलना, काफी अच्छी कम्युनिटी है, वहां पे सारे डाउट्स भी क्लियर करता रहता हूं। तो यार इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं ऐसी किसी बड़े नेक्स्ट वीडियो में। Tata, see you, bye bye.